सब्सक्राइब कीजिए Sharvan Singh Rathore चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome back to my youtube channel. मैं Sharvan Singh Rathore. आज आपको बताने जा रहा हूँ व्हाट्सएप के सेवन ऐसे ट्रिक्स जो आप जानकर काफ़ी आपको बहुत हेल्प करेंगे। बहुत सारे लोगों को ये टिप्स पता होगी, बहुत सारे ऐसे फ्रेंड्स हैं जिनको ये टिप्स नहीं पता है। तो चलिए आज इस वीडियो के अंदर आपको बहुत सारे ऐसे व्हाट्सएप की टिप्स बताऊंगा और टिप्स आपको देने वाला हूं जिससे आपकी बहुत सारी हेल्प हो सकती है व्हाट्सएप को यूज़ करने में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं टिप नंबर फर्स्ट से। तो फर्स्ट टिप ये है कि आप अपने मोबाइल में डार्क मोड है वो ऑन कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे मोबाइल्स होते हैं जो लोग होते हैं वो डार्क मोड ऑन नहीं करते हैं और ऐसे मोबाइल को यूज़ करते हैं। डार्क मोड ज़्यादातर है वो नाइट में यूज़ किया जाता है और उससे कि आपके जो आइज़ पे रिफ्लेक्ट है वो ज़्यादा नहीं पड़ता है, जो मोबाइल की स्क्रीन के अंदर रेज होती है उसका। तो चलिए आपको मैं बताता हूँ डार्क मोड कैसे स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले आपको व्हाट्सएप ओपन करना है। व्हाट्सएप पर ओपन करते ही आपको ऊपर थ्री डॉट मिलेंगे, वहाँ पे टैप करना है। नीचे आपको सेटिंग्स मिलेंगे, वहाँ पे टैप करना है। और सेकंड नंबर ऑप्शन मिल रहा है चैट्स, इस पर टैप करते ही आपको फर्स्ट ऑप्शन मिल रहा है थीम, तो आपको थीम पे टैप करना है। जैसे ही आप थीम पे टैप करेंगे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मिलेगा लाइट और एक मिलेगा डार्क। तो आपको डार्क मोड पे टैप करना है और ओके प्रेस कर देना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जो स्क्रीन थी वो एकदम डार्क हो गई है। हाँ तो फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं अब टिप नंबर सेकंड की। टिप नंबर सेकंड ये है कि आप अपने जो मैसेज वगैरह होते हैं उनको आप बाद में भी रीड कर सकते हैं और उसको मार्क एज अनरीड कर सकते हैं। जिससे क्या होता है कि आप जैसे ही कोई आपको मैसेज आया, आपको टाइम नहीं होता है, आप चाहते हैं कि उस मैसेज को आप बाद में रीड करें और एक ऐसे डॉट ग्रीन डॉट जैसा आपको है जो चैट के सामने मिल जाएगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये मैसेज हमको बाद में रीड करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके मोबाइल के जो व्हाट्सएप है उसको ओपन करना है। उसके बाद जिस भी आपको चैट को मार्क एज अनरीड करना है तो वहाँ पे जो कॉन्टैक्ट है उसको प्रेस करके रखना है और ऊपर यहाँ पे थ्री डॉट्स मिलेंगे, तो थ्री डॉट्स पे टैप करते ही यहाँ पे नीचे थर्ड नंबर पे लिखा आ रहा है मार्क एज अनरीड, तो यहाँ पे टैप कर देना है। जैसे यहाँ पे टैप करेंगे देखिए आपके कॉन्टैक्ट के सामने एक ग्रीन डॉट मिल मिल जाएगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये मैसेज है वो अनरीड है और आप बाद में उसको पढ़ सकते हैं, यानी वो इम्पोर्टेंट मैसेज है आपके लिए। हाँ तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं टिप नंबर थर्ड की। थर्ड नंबर टिप ये है कि आप अपने व्हाट्सएप की जो लैंग्वेज है वो चेंज कर सकते हैं। जैसे आप हिंदी में कोई मैसेज वगैरह देखना चाहते हैं या जो व्हाट्सएप के जो ओवरऑल लैंग्वेज है वो इंग्लिश में होती है, आप चेंज करके वो रीजनल लैंग्वेज में आपको बहुत सारी लैंग्वेज मिल जाती है, उसमें आप चेंज कर सकते हैं। तो वो कैसे चेंज करेंगे, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स व्हाट्सएप को ओपन करना है।
जैसे ही आप व्हाट्सएप को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स पे टैप करना है और नीचे आएगा सेटिंग्स, सेटिंग्स पे टैप करेंगे और यहाँ पे जो सेकंड नंबर ऑप्शन है चैट्स, इस पे टैप करेंगे। यहाँ पे देखिए नीचे लिखा आ रहा है whatsapp language, इस पे टैप करना है और यहाँ पे आपको बहुत सारी लैंग्वेज मिल जाएगी। तो यहाँ पे ज़्यादातर जो रीजनल लैंग्वेजेस है वो आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे मराठी, गुजराती वगैरह है। और यहाँ पे अगर आप हिंदी में करना चाहते हैं तो हिंदी पे टाइप कीजिए और ये जो लैंग्वेज है व्हाट्सएप की ये सारी हिंदी में हो जाएगी। हाँ तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं टिप नंबर फोर की। टिप नंबर फोर ये है कि आपके जो भी मैसेज आता है, उस कोई इंपॉर्टेंट मैसेज होता है तो उसको आप बुक मार्क भी कर सकते हैं। इसको करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, व्हाट्सएप ओपन करना है और यहाँ पे आप कोई भी जैसे चैट में जाते हैं तो यहाँ पे अगर आप कोई मैसेज को बुक मार्क करना चाहते हैं तो उसको प्रेस एंड होल्ड करना है और उसके बाद है जो ऊपर एक स्टार दिख रहा है उस पर टैप करना है। जैसे उस पर टैप करेंगे देखिए मैसेज पे ये स्टार है वो दिख रहा है। अगर ये मैसेज आपको बाद में देखना है तो आपको पूरा बैक आ जाना है और ऊपर थ्री डॉट्स पे टैप करना है और यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्ट मैसेज, तो ये देखिए यहाँ पे ये मैसेज है ये शो कर देगा। तो यहाँ पे आपके जैसे बहुत सारे कॉन्टैक्ट्स वगैरह होते हैं, बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं, उनमें कोई इंपॉर्टेंट मैसेज आ रहा है तो उसको आप स्टार कर सकते हैं और बुक मार्क हो जाएगा वो, और उसको आप बाद में वो आराम से देख सकते हैं। हाँ तो फ्रेंड, अब बात करते हैं टिप नंबर फिफ्थ की। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी व्हाट्सएप पे बहुत सारे लोग वीडियो कॉल करते हैं, ऑडियो कॉल करते हैं। उससे कि क्या होता है कि बहुत सारे जो लोगों का डाटा वगैरह होता है बहुत ज़्यादा यूज होता है, उसको आप रिड्यूस कर सकते हैं और आपका वो डाटा है वो कम यूज़ होगा। उसको ऑन करने के लिए आपको एक सेटिंग करनी पड़ती है, तो वो आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको व्हाट्सएप ओपन करना है, यहाँ पे थ्री डॉट्स पे टैप करना है, सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पे लिखा आ रहा है आपको डाटा स्टोरेज एंड यूज यूसेज का जो ऑप्शन आ रहा है उस पर टैप करना है और लास्ट में आप देखेंगे कॉल सेटिंग्स, कॉल सेटिंग्स पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको लिखा रहा है लो डाटा यूसेज, इसको आपको ऑन कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे इसको ऑन कर देंगे आपका जो डाटा है वो बहुत ज़्यादा कम है वो यूज़ होगा और आप पे जो ज़्यादा से ज़्यादा है वो आप डाटा को यूज़ कर सकते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, अब मैं आपसे बात करूँगा टिप नंबर सिक्स की। तो इसमें आपको मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ। जैसे कि आपके बहुत सारे कॉन्टैक्ट्स होते हैं, उसमें क्या है कि आपको एक इम्पोर्टेंट मैसेज मेल मिलता है जिसमें कि आपके कोई इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हो गए, कोई इम्पोर्टेंट मैसेज हो गया, उसको आप चाहते हैं कि आपका वो जो मैसेज है वो या कन्वर्जेशन है पूरा वो आप सेफ रखना चाहते हैं और कहीं पे आप स्टोर करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। सबसे पहले आपको व्हाट्सएप ओपन करना है, यहाँ पे आप थ्री डॉट्स पे टैप करेंगे, यहाँ पे सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में जाते ही आपको यहाँ पे चैट्स का ऑप्शन मिलेगा। चैट्स पे ऑप्शन यहाँ पे टैप करते ही सबसे लास्ट में जाना है और यहाँ पे लिखा है चैट हिस्ट्री, इस पर टैप करेंगे और यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन मिल रहा है एक्सपोर्ट चैट। इस पर टैप करते ही आप पर्टिकुलर जिस भी पर्सन के आपको चैट है वो एक्सपोर्ट करनी है, यानी उसको कहीं पे भी सेव करना है, जैसे गूगल ड्राइव हो गया या किसी को आपको सेंड भी करना है तो वो आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही आप कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको दो, दो ऑप्शन मिलेंगे, विदाउट मीडिया और मीडिया। यानी एक ऑप्शन है जिसमें कि आप है जो मीडिया भी इंक्लूड करेंगे, जैसे आपको कोई वीडियो हो गया, इमेज हो गया, वो आपको साथ में इंक्लूड मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि फ़ोटो वीडियो इंक्लूड ना हो तो आप सीधा विदाउट मीडिया भी है वो सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मैं टैप करता हूँ और अब आप देखिए यहाँ पे आप वो कहीं पे भी आप शेयर कर सकते हैं, जैसे जीमेल हो गया, व्हाट्सएप पे किसी को कन्वर्सेशन सेंड करनी है तो वो भी आप कर सकते हैं, किसी को मैसेज करना वो भी कर सकते हैं, या गूगल ड्राइव में आप सेव कर सकते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं टिप नंबर सेवन की। इसमें क्या है कि आप किसी को भी टेक्स्ट भेजना चाहते हैं तो आप चाहते हैं कि टेक्स्ट है वो बोल्ड हो जाए या इटैलिक हो जाए या टेढ़ा या ऐसे टेक्स्ट, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले कोई भी आपको चैट है वो ओपन करने लिए और यहाँ पे कुछ टाइप करना है। जैसे ही आप यहाँ पे कुछ टाइप कर देंगे तो जो भी टाइप किया है उसको प्रेस एंड होल्ड करना है, यानी उसको थोड़ी देर प्रेस करके रखना है और यहाँ पे आपको जो थ्री डॉट्स मिलेंगे उस पर टैप करना है और यहाँ पे तीन अलग अलग ऑप्शन आ जाएंगे, उसमें से आप एक जो कोई भी सिलेक्ट करके और देखेंगे आपका जो टेक्स्ट है वो चेंज हो जाएगा। दो तीन तरह के टेक्स्ट मिलेंगे, जैसे बोल्ड हो जाएगा, इटैलिक हो जाएगा और बहुत सारे जो है मिल जाएंगे। उसमें आप एक सिलेक्ट कीजिए और आपका जो टेक्स्ट है वो चेंज हो जाएगा। हाँ तो फ्रेंड्स, उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।